Nav Durga यानी माँ दुर्गा के नौ रूप। इन नौ रूपों में नौ औषधियां भी विराजती हैं। माँ अम्बे के ये नौ रूप जो समस्त रोगों से बचाकर जगत का कल्याण करते हैं। नवदुर्गा के नौ औषधि स्वरूपों को सबसे पहले मार्कंडेय चिकित्सा पद्धति के रूप में दर्शाया गया और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रह्मा जी के द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया। ऐसा माना जाता है कि ये औषधियां समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली और उनसे बचा रखने के लिए एक कवच का निर्माण करती हैं, इसलिए इसे दुर्गा कवच कहा गया। इनके प्रयोग से मनुष्य अकाल मृत्यु से बचकर लंबी आयु जीता है। तो आइए नौ औषधियां जिन्हें नवदुर्गा के रूप में जाना गया, हम उनकी बात करेंगे। नवदुर्गा का तीसरा स्वरूप है chandraghanta. इसे चंदसूर या चमसूर कहा गया है। ये एक ऐसा पौधा है जो धनिये के समान है। इस पौधे की पत्तियों की सब्जी बनाई जाती है जो लाभदायक होती है। ये औषधि मोटापा दूर करने में लाभप्रद है, इसीलिए इसे चर्महंती भी कहते हैं। शक्ति को बढ़ाने वाली, हृदय रोग को ठीक करने वाली चंद्रिका औषधि है। अतः इस बीमारी से संबंधित रोगी को chandraghanta की उपासना करनी चाहिए। अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी माँ के चौथे स्वरूप कूष्मांडा देवी की और जानेंगे कूष्मांडा देवी के औषधीय महत्व के बारे में। यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। देवी माँ की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जय माँ दुर्गे।